Jharkhand में इस बार Congress का दावा है कि BJP के लाख बड़े स्टार प्रचारक चुनावी सभा कर ले, सरकार तो महागठबंधन की ही बनेगी। Congress के चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष सुबोधकांत सहाय से बातचीत की है रांची में हमारे ब्यूरो चीफ ब्रजेश राय ने।
Jharkhand के चुनावी रण में जोर आजमाइश बहुत पुरजोर तरीके से दिखाई पड़ रहा है। हमारे साथ Congress के चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष हैं सुबोधकांत सहाय, जो पूर्व केंद्रीय मंत्री भी हैं। सुबोध जी, अगर माना जाए तो BJP अपनी पूरी ताकत झोंक रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेके अमित शाह से लेके राजनाथ से लेके तमाम बड़े चेहरे आ रहे हैं, लेकिन अगर Congress की बात की जाए तो भूपेश बघेल हो या राहुल गांधी हो, बस इसी तरीके। क्या लगता है महागठबंधन कितनी बड़ी चुनौती दे पा रहा है BJP को?
नहीं, मुख्य तौर पे आरजेडी के जो है तेजस्वी यादव और उनके लोग, JVM के लोग, Congress के जो लोग हम लोग हो सकते हैं, तो राज्य में हम लोग तो इकट्ठा होकर लड़ रहे हैं। आपका जहां तक कहना है बाहर के लोगों का, तो आपने अमित शाह जी का बयान देखा कि अरे इतना भीड़ से क्या होगा, और उसके बाद उनका दूसरा जो बयान आया कि आंसू हमारा जो है चुनाव के बाद हमारे साथ रहेगा। आंसू लतिया करके 50-60 सीट पे चुनाव लड़ रहा है। तो ये हताशा है भाजपा के अंदर, जब राष्ट्रीय अध्यक्ष भीड़ से चिंतित हैं और एलाइज पर अभी से मक्खन लगा रहे हैं, जबकि इनके तीन पार्टनर आज यहाँ नीतीश कुमार, रामविलास पासवान और सुदेश महतो, तो भाजपा को तो पहले इन्हीं से लड़ना है। और मैं देख रहा हूं कि प्रथम चरण के चुनाव में जो रिजल्ट आने जा रहा है वो तो भाजपा का ऐसे ही वो पैंसठ पार नहीं रघुवर पार कर दिया है।
अंतिम सवाल, राहुल गांधी आज पहली दफा इस चुनावी समर में Jharkhand आ रहे हैं, क्या कुछ उम्मीदें होंगी राहुल गांधी से? क्या लगता है कि वो आ, वोटर्स को लुभा पाएंगे?
नहीं, देखिए, राहुल गांधी ने एक बहुत चीजों को देश में स्थापित कर दिया है कि वो अकेला व्यक्ति है जो बेबाक तरीके से नरेंद्र मोदी के आंख में आंख डाल करके विरोध कर रहे हैं। तो राहुल गांधी एक जो व्यवस्था में पूरी तरह से चरमाहट चरमरा गया है आज केंद्रीय सरकार के सारे नीति नियत पर, उसका अगर कोई लड़ रहा है तो राहुल गांधी बेबाक तरीके से, कोई घुमा फिरा के नहीं, सामने।
राहुल गांधी अब इंटरेस्ट ले रहे हैं Jharkhand के चुनावी समर में, और सुबोधकांत जी का ये दावा है, भरोसा है कि राहुल गांधी के आने से माहौल बदलेगा और सेकेंड फेज में 20 सीटों पर जो मतदान होना है उसमें कई ऐसे दिग्गज प्रत्याशी हैं जिनके भाग्य का फैसला होगा, उसमें राज्य के मुख्यमंत्री रघुवर दास भी हैं। देखना दिलचस्प होगा कि महागठबंधन आखिर कितनी चुनौती दे पाता है। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ ब्रजेश राय, R9 TV, रांची।